गाइस, क्या आप भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के चक्कर में फंस चुके हो? क्या आप भी काफी सारे लोन एप्लीकेशन से लोन लिया होगा लेकिन आपके पास repayment करने के लिए पैसे ही नहीं होते हैं, और जितने भी लोन एप्लीकेशन से लोन लिए होगे सारे लोन एप्लीकेशन जो है सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन है, चाइनीज लोन एप्लीकेशन है, या आपको सेवन डेज के नाम पे repayment के नाम पे टॉर्चर कर रहे हैं। काफी सारे अगर आप प्ले स्टोर पे सर्च करते हो सेवन डेज वाला लोन एप्लीकेशन तो आपको सेवन डेज वाला ही लोन एप्लीकेशन भर भर के इस समय आए हैं और आपको repayment के नाम पे टॉर्चर कर रहे हैं। तो कैसे इन सब सारे फर्जी लोन एप्लीकेशन से repayment के नाम पे हरासमेंट हो रहे होगे, ब्लैकमेल हो रहे होगे, तो कैसे बच सकते हो? तो आज के इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करोगे और स्टेप बाय स्टेप देखोगे तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप भी फर्जी लोन एप्लीकेशन के झांसे में फंस चुके हो, लोन लेकर के repayment कर रहे होगे या repayment नहीं करने के लिए पैसे नहीं होते हैं, तो आपको इस वीडियो में टोटली सॉल्यूशन देने वाला हूं कि कैसे आप इनसे बच सकते हो, क्या-क्या तरीका है जिससे कि अगर आप repayment ना करो फिर भी आपके पास कोई एजेंट ना है, ना कोई आपके पास पुलिस केस हो, ना लीगल नोटिस जाए और ना ही आपके पास एजेंट है, ताकि अगर आपका एजेंट आता है तो बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम हो सकता है और आपको repayment के नाम पे ब्लैकमेल किया जाता है, हरासमेंट किया जाता है, बोला जाता है कि आपके जो कॉन्टेक्ट लिस्ट में लोग हैं, जितने भी लोग हैं उनके पास न्यूड फोटो भेजा जाता है। तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करो, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करो। I am Ritesh Maurya, आप देख रहे हैं टेक्निकल Selector. तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊं, यदि अगर आप कोई भी सेवन डेज वाला लोन एप्लीकेशन से लोन लिए होगे, लाइक मैं आपको एग्जांपल के रूप में बताऊं, काफी सारे लोन एप्लीकेशन आपको बोलते हैं कि लाइक अगर आप कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेते हो तो बताता है पांच हजार से लेकर के एक लाख तक का आपका लोन देगा। repayment करने का समय आपको इक्यानवे दिन से लेकर के तीन सौ पैंसठ दिन तक का आपको repayment करने का समय दूंगा। और उसमें बोलता है अबाउट फीचर्स में कि आपको दस परसेंट से लेकर के चौबीस परसेंट तक का आपका इंटरेस्ट रेट लगेगा। लेकिन अगर आप लोन के लिए अप्लाई करते हो उस एप्लीकेशन से तो आपको लाइक बोला है पांच हजार से लेकर के एक लाख तक का लोन दूंगा, लेकिन अगर आप लोन के लिए अप्लाई करते हो तो आपको एक हजार का ही लोन अप्रूव होता है और एक हजार में ही आपको बैंक अकाउंट में आठ सौ ही रुपया आपका क्रेडिट होता है। मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं। और repayment के नाम पे आपको सेवन डेज के अंदर ही आपको repayment करना पड़ता है और इंटरेस्ट रेट चौबीस परसेंट बताता है, लेकिन चालीस परसेंट पैंतालीस परसेंट आपसे बोलता है इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाएगा और आपको चार्ज करने के बाद आपको पे करना ही करना पड़ेगा और आपको काफी ज्यादा धमकी आते हैं। अगर आप लोन के लिए अप्लाई किए होगे तो आठ सौ ही अप्लाई हो गया होगा और बैंक में क्रेडिट हुआ होगा और अप्रूव होने के बाद और आपको मात्र आपको सात दिन के लिए repayment करने का समय देगा, लेकिन आपको छह दिन से ही आपको क्या होता है, आपके व्हाट्सएप पे मैसेज आने लगता है कि आपने ये एप्लीकेशन से लोन लिया है, आपको repayment करना है और आपको आधे घंटे का टाइम दूंगा, आपको आधा घंटा 45 मिनट के अंदर ही आपको जल्दी से repayment नहीं करोगे तो जितने भी आपके कॉन्टेक्ट लिस्ट में लोग होंगे सारे का स्क्रीनशॉट लेकर के आपके व्हाट्सएप पे भेज देता है और बोलता है कि ये देखो आपके इतने सारे कॉन्टेक्ट लिस्ट हैं, अगर आप repayment नहीं करते हो आधे घंटे के अंदर या कॉल करते हो या रिप्लाई नहीं दोगे तो आपके जितने भी कॉन्टेक्ट लिस्ट हैं, आपका जो फोटोज है जो आप सेल्फी वेरिफिकेशन करके लोन लिए होगे तो उसको फोटोशॉप से कट करके न्यूड फोटोज के साथ मर्ज करके और बोलता है कि सारे कॉन्टेक्ट लिस्ट के पास भेज दूंगा। तो इस वीडियोस में मैं आपसे इसका सॉल्यूशन देने वाला हूं, कैसे आप बच सकते हो, आपके फोटोज को वीडियोस को वायरल किया जा रहा है या आपको repayment के नाम पे टॉर्चर कर रहा है। तो यदि आपको इन सब सारे फर्जी लोन एप्लीकेशन से लोन ले लिए हो, repayment करने का पैसे नहीं है या repayment करने वाले हो या इंटरेस्ट रेट पे करने के बाद अगेन से आपको repayment के नाम पे टॉर्चर कर रहा है और आप repayment कर ही रहे हो, तो वहीं पे आपको रुक जाना है। अब आपको repayment नहीं करना है। अब आपके मन में डाउट होता होगा कि repayment नहीं करना है, चाहे आप कोई भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लिए होगे फिर भी आपको एक भी रुपया repayment नहीं करना है। तो आपके मन में अब क्वेश्चन बहुत सारे होते होंगे, क्या मैं repayment नहीं करूं, अगर repayment नहीं करूंगा तो मेरा जो सिविल स्कोर है वो डाउन कर दिया जाएगा और आपके पास पुलिस केस हो सकता है, लीगल नोटिस भेजा जा सकता है या आपके जो घर पे एजेंट को भेजा जा सकता है, जो भी आप फ्रॉड सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लिए होगे तो। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है क्योंकि ऑलरेडी ये एप्लीकेशन सेवन डेज के नाम पे आपको टॉर्चर कर रहा है। अबाउट फीचर्स में लिखता कुछ और है और आप लोन के लिए अप्लाई करते हो एप्लीकेशन में तो वहां आपसे कुछ और करवाता है। तो भाई ऐसे लोग को कौन भाई छोड़ सकता है? तो यानी कि ये खुद फ्रॉड कर रहा है आपके साथ, तो ये क्यों आपके पास पुलिस केस करेगा, लीगल नोटिस भेज सकता है? कुछ नहीं होता है। हाँ, बहुत सारे काफी सारे ऐसे ऐसे लोग हैं, मैं सुनता हूं कि हाँ मेरे पास आया है फर्जी लोन एप्लीकेशन है लेकिन मेरे पास लीगल नोटिस आया है। लेकिन भाई मेरे को तैयार करने में क्या जाता है, कोई वो सरकार द्वारा आपके पास लीगल नोटिस नहीं है क्योंकि आरबीआई एनबीएफसी द्वारा ऑथराइज किया गया एप्लीकेशन ही नहीं है, तो कैसे लीगल नोटिस भेज सकता है? कुछ ऐसा नहीं होता है, ना ही आपका सिविल स्कोर खराब होगा और ना ही आपका लीगल नोटिस आएगा, ना ही पुलिस केस होगा और ना ही आपके घर पे एजेंट आ सकते हैं। डरने की आवश्यकता नहीं है। फर्स्ट ऑफ ऑल में आपको जितना भी अगर आप लोन लिए होगे आपको एक भी रुपया repayment नहीं करना है, चाहे आप repayment कर दिए हो या करने वाले हो, क्योंकि अगर आप एक बार repayment कर देते हो फिर भी आपको इंटरेस्ट रेट के नाम पे हर एक छह दिन के अंदर आपको मैसेज करेंगे। कभी बोलेंगे वो एजेंट दूसरा था, वो जॉब छोड़ दिया और मैं नया एजेंट हूं, अब तुम मुझे repayment करो। यानी कि काफी सारे हर एक छह छह दिन पे अलग अलग एजेंट आपसे मैसेज करेंगे कभी कभी बोलेंगे कि वो एजेंट था ही नहीं मेरे कंपनी में, यानी कि आपको कुछ ना कुछ कर करके आपको repayment के नाम पे टॉर्चर करेंगे और आपको repayment करना ही होगा और आप repayment नहीं करोगे तो आपको धमकी भी देते हैं। तो लाइक अब आपके व्हाट्सएप पे आपको बोलेंगे कि अगर आप repayment नहीं करोगे तो ये देखो तुम्हारा फोटोज के साथ मर्ज कर दिया गया है जो आपका न्यूड फोटोज है, और ये फोटोज को वीडियोज को ये आपके जितने भी कॉन्टेक्ट लिस्ट में फैमिली मेंबर्स या आपके दोस्त लोग होंगे उनके पास भेजूंगा। तो आपको ब्लैकमेल करते हैं और आप इन सब सारे के झांसे में फंस करके repayment कर देते हो। लेकिन अब आपको करना क्या है तो गाइस, अब मैं आपको बताऊं तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल जो एजेंट आपके पास repayment के नाम पे टेक्स्ट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, तो सबसे पहले उनको ब्लॉक करना है। जैसे ही आप उसको ब्लॉक करते हो, व्हाट्सएप पे एक आपको स्टेटस डालना है जिसमें आपको लिखना है कि मेरा फोन हैक हो चुका है, और आपको 24 घंटे के बाद आपको क्या करना है, आपके व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल कर देना है। उसके बाद मैं मानता हूं कि आपका व्हाट्सएप इंपॉर्टेंट है, आप काफी सारे लोग ऐसे हैं कि व्हाट्सएप से उनका काम होता होगा, तो भाई आपको ये प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको तो कुछ तो कुछ त्याग करना पड़ेगा। उसके बाद जैसे ही आप व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल करते हो तो गाइज आपको कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं, तो गाइज अब आपको करना क्या है, अगर आपको कॉल करते हैं तो एक ऐप आता है ट्रू कॉल, कि अगर आपको कोई भी फ्रॉड कॉल का कॉल आता है तो वहां से ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएगा, ऑप्शन आता है, तीनों ऑप्शन को ऑन कर देना है ताकि जो भी एजेंट आपके पास कॉल करेंगे तो फ्रॉड ही कर रहे हैं, तो फ्रॉड कॉल आता है तो वहां से ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएगा। उसके बाद अब यहां से भी अगर हैरान हो जाते हैं तो मैसेज भी अगर आपको करते होंगे तो सबसे फर्स्ट आपके जो फोन से सिम को निकाल करके मार्केट में 100 से 150 का नया सिम आता है, नया सिम लगा करके आपको मात्र एक महीने तक आपको पुराने सिम को रख देना है और आपको एक महीने तक यूज नहीं करना है। हाँ, मैं मानता हूं कि आपका जो सिम है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसी नंबर से फोन पे, गूगल पे, पेटीएम और भी काफी सारे काम करते होगे भाई, आप करते हो मैं मानता हूं, लेकिन आपको कुछ समय तक आपको वेट करना है। अब गाइज आपको कुछ त्याग तो करना पड़ेगा तो ही आपको, नहीं तो भाई अगर आप फंस चुके हो तो इससे बचने के लिए आपको मात्र मैं ये बोलता हूं कि आप एक महीने तक ये चीज को कर लेते हो तो आपका 100% जो लोन एप्लीकेशन वाले एजेंट है भाई आपसे कांटेक्ट ही नहीं कर पाएंगे, तो आपको repayment कैसे करोगे या आपको कैसे बोलेंगे कि मैं harassment करूंगा, ब्लैकमेल करूंगा। तो गाइस ये थे कुछ सेवन डेज वाले फर्जी लोन एप्लीकेशन वाले से बचने का तरीका। अगर आप इन इन चीज को फॉलो करके देखते हो तो आपका 100% अगर आप repayment के नाम पे harassment हो रहे होगे, टॉर्चर हो रहे होगे, तो आप इन सब सारे से बच सकते हो।